पवित्र manimaheshyatra में राधाष्टमी के बड़े शाही स्नान में अब तक करीब छह लाख श्रद्धालु पवित्र डल झील में आस्था की डुबकी लगा चुके हैं। शिवचेलों के दल तोड़ने के साथ ही श्रद्धालुओं ने पवित्र डल झील में डुबकी लगाने और पवित्र कैलाश के दर्शन कर वापसी करना शुरू कर दिया है। राधाष्टमी के पावन पर्व पर त्रिलोचन महादेव के वंशज शिवचेलों ने डल झील की परिक्रमा कर उसे तोड़ने की सदियों पुरानी परंपरा निभाई। इसके बाद मंगलवार रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट से शाही स्नान का सुमुहूर्त शुरू हुआ। हालांकि शिवचेलों के डल तोड़ने के साथ ही श्रद्धालुओं ने पवित्र डल झील में डुबकी लगाने और पवित्र कैलाश के दर्शन कर वापसी करना भी शुरू कर दिया है। इस बार राधाष्टमी के शाही स्नान का शुभ मुहूर्त मंगलवार रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर शुरू हुआ। ये बुधवार रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। शाही स्नान के लिए करीब साठ हजार श्रद्धालुओं ने एक साथ पवित्र डल झील में डुबकी लगाई और इसके साथ ही गौरीकुंड में भी हजारों महिलाओं ने आस्था की डुबकी लगाई। उधर शाही स्नान का शुभ मुहूर्त शुरू होने से पहले डल झील पर चरपरनाथ चंबा की छड़ी, दसनमी अखाड़ा की छड़ी, संचुई के शिवचेले एक साथ डल झील पर इकट्ठे हुए और झील की परिक्रमा कर डल तोड़ने की परंपरा को निभाया, जिसे देखने के लिए हजारों शिव भक्त इस पल का गवाह बने। शिवचेलों के डल तोड़ने की परंपरा का निर्वहन होते ही पूरा मणिमहेश शिव के जयकारों से गूंज उठा। डल झील की परिक्रमा करने के बाद श्रद्धालु शिव चेलों को कंधों पर उठाकर झील से बाहर लाए। इससे पूर्व त्रिलोचन महादेव के वंशज शिव चेले दो दिन पहले ही भरमौर स्थित चौरासी परिसर में बैठ गए थे। यात्रा पर जाने वाले श्रद्धालुओं को अपना आशीर्वाद उन्होंने दिया। सोमवार सुबह ग्यारह बजे पारंपरिक वाद्य यंत्रों के साथ ये शिवचेले मणिमहेश के लिए रवाना हुए और धनछो में रात्रि ठहराव के बाद सुबह शिवचेले मणिमहेश के लिए निकल पड़े। मंगलवार दोपहर बाद डल झील की परिक्रमा कर डल तोड़ने की परंपरा के साथ उन्होंने राधाष्टमी के शाही स्नान का शुभारंभ किया। क्या है मणिमहेश पर्वत का रहस्य? कैसे यहाँ होते हैं साक्षात भगवान शिव के दर्शन? क्यों इस पर चढ़ने सरकार ने लगा दी है रोक? चलिए बताते हैं मणिमहेश पर्वत से जुड़े ऐसे अनसुने रहस्य जो आपको हैरान कर देंगे। भारत में कैलाश पर्वत के अतिरिक्त मणिमहेश पर्वत ही एक ऐसा रहस्यमय और खतरनाक पर्वत है जिस पर आज तक कोई भी व्यक्ति चढ़ाई नहीं कर पाया है। और कहा जाता है कि इस पर्वत पर चढ़ने वाला व्यक्ति एक निश्चित दूरी के बाद पत्थर में परिवर्तित हो जाता है। ये पर्वत हिमाचल प्रदेश के जिला चंबा के भरमौर क्षेत्र में स्थित है और यहाँ पहुँचने वाले सभी श्रद्धालुओं को एक दिव्य और चमकदार मणि के दर्शन प्राप्त होते हैं। हिंदू धर्म के लोगों का मानना है कि भगवान शंकर मां पार्वती के साथ इस पर्वत पर आते हैं और मणिमहेश पर्वत पर ब्रह्म मुहूर्त के समय एक अत्यंत तेज युक्त प्रकाश दिखाई देता है, जिसे ऐसा माना जाता है कि ये प्रकाश भगवान शिव के नाक की मणि का होता है। जैसे ही ये प्रकाश दिखाई देता है, उसके थोड़ी देर में तेजी के साथ ये पर्वत की गोद में स्थित झील में समाहित हो जाता है। इस दिव्य प्रकाश को देखने के लिए सभी भक्त पूरी रात इसका इंतजार करते हैं और जैसे ही ब्रह्म मुहूर्त के समय ये मणि चमकती हुई दिखाई देती है तो इसके आसपास का पूरा क्षेत्र भगवान शिव के जयकारों से गूंज उठता है। ऐसा माना जाता है कि इस मणि के चमकने के समय भगवान शिव मणिमहेश पर्वत पर स्थित अपने आसन पर विराजमान हो जाते हैं। कहा जाता है कि एक बार एक चरवाहे ने कसम खा रखी थी कि वे इस पर्वत पर चढ़ेगा और अपनी भेड़ की बलि देगा, लेकिन हैरानी की बात यह है कि जब चरवाहा कैलाश पर्वत पर कुछ ऊपर ही चढ़ा तो उसके साथ साथ उसकी भेड़ें भी पत्थरों में परिवर्तित हो गई। इसके बाद साल 1968 में जब वैज्ञानिकों को इस बात का पता चला कि मणिमहेश पर्वत पर आज तक कोई भी नहीं चढ़ सका है, तो उन्होंने इस पर कुछ पर्वतारोहियों को भेजने का फैसला लिया। फिर भारत और जापानी महिलाओं के एक दल ने नंदिनी पटेल के नेतृत्व में मणिमहेश पर्वत पर चढ़ाई करने की कोशिश की, लेकिन उनके कुछ ऊपर चढ़ने के बाद ही भूस्खलन हुआ और जिसकी वजह से दल के कई लोग मारे गए और बाकी बचे लोगों ने बहुत ही मुश्किल से अपनी जान बचाई। इसके बाद 1965 में इटली के एक ग्रुप ने मणिमहेश पर्वत पर चढ़ने का प्रयास किया, लेकिन उन्हें भी हार का सामना करना पड़ा। बहरहाल बड़े नहाउण का आगाज हो चुका है और सभी भरमौर वासियों, प्रदेशवासियों और देशवासियों को manimaheshyatra की हार्दिक शुभकामनाएं।